नमस्कार दोस्तों, आपके हम आपके परिवार के अच्छे स्वास्थ्य की शुभकामनाओं के साथ आज की इस वीडियो में इनकम टैक्स की कुछ ड्यू डेट्स में एक्सटेंशन जो कि CBDT द्वारा 20 मई 2021 को घोषित किए गए हैं, उन पर एक छोटी सी चर्चा लेकर के आपके सामने आया हूँ। जिस प्रकार भारत सरकार की ओर से पिछले वर्ष 2020 में कोरोना की प्रथम लहर के दौरान कुछ एक्सटेंशंस किए गए थे ITR फाइलिंग डेट्स में और अन्य रिलैक्सेशन भी दिए गए थे, उसी प्रकार इस साल भी जो ITR फाइलिंग डेट्स में एक्सटेंशन आए हैं वो इस वीडियो के थ्रू आपके समक्ष प्रस्तुत है। तो दोस्तों, सबसे पहले आपके सामने सोर्स ऑफ एक्सटेंशन, जैसा मैंने कहा कल यानी 20 मई 2021 को भारत सरकार की ओर से CBDT ने एक सर्कुलर 9/2021 इशू किया। इस सर्कुलर का रेफरेंस आपके समक्ष है। इस सर्कुलर में बहुत सारी डेट्स में एक्सटेंशन किया गया है। मैं जो main main extension assessees at large, public at large से रिलेटेड है, उनकी यहाँ पे चर्चा आपके साथ करता हूं। तो सबसे पहले बात करता हूं sir ITR filing due dates for the assessment year 21-22 यानी वित्त वर्ष 2020-21, असेसमेंट ईयर 21-22 जिसकी रिटर्न भरने की तैयारी अब हमें करनी है। अगर आप रेगुलर टैक्स पेयर हैं, आपकी ड्यू डेट 31 जुलाई 2021 हुआ करती थी सर, उसे दो महीने बढ़ा करके 30 सितंबर 2021 कर दिया है। अगर आप ऐसे असेसी हैं सर जिस पर किसी भी लॉ में ऑडिट होती है या आप पर टैक्स ऑडिट के प्रावधान एप्लीकेबल होते हैं, तो पहले आपकी due date of filing return मूल रूप से थी 31 अक्टूबर 2021, उसे भी बढ़ा करके सर अब 30 नवंबर 2021 कर दिया गया है। तो ये दो महत्वपूर्ण ड्यू डेट के extension in relation to the assessees who are liable to audit and who are not liable to audit आपके समक्ष मैंने रखे। अब इस एक्सटेंशन का बेनिफिट क्या होगा, एक हल्का सा डिस्कशन इस पर भी लेता हूं। तो नेचुरली सर, क्योंकि ड्यू डेट में एक्सटेंशन हुआ तो आपको एक्स्ट्रा टाइम लिमिट तो मिल ही रहा है रिटर्न भरने के लिए, लेकिन साथ ही साथ सर क्योंकि ड्यू डेट में एक्सटेंशन दो महीने एक महीने जो भी आप पर एप्लीकेबल है, आपको 234 ए के इंटरेस्ट में भी बचत होगी। लेकिन एक कैच है सर, यहां ध्यान रखिएगा, अगर आपका सेल्फ असेसमेंट टैक्स एक लाख रुपए से ज्यादा का पेएबल है, यानी net tax liability after TDS, TCS, advance tax एक लाख से ज्यादा की अभी भी बच रही है, जो आपने 31 मार्च 2021 तक पे नहीं करी असेसमेंट ईयर 21-22 के लिए, तो आपकी for the purposes of computation of interest under section 234A जो इंटरेस्ट लगता है उस सेक्शन में, उसके पर्पसेज से आपकी ड्यू डेट 31 जुलाई या 31 अक्टूबर ही रहेगी। तो उन असेसीज को सर सतर्क रहना है जिनकी due date of filing return extend तो हो गई पर उनका सेल्फ असेसमेंट टैक्स एक लाख से ज्यादा है, तो अगर वो 31 जुलाई या 31 अक्टूबर तक अपना सेल्फ असेसमेंट टैक्स नहीं जमा कराएंगे तो उन्हें 234 ए का इंटरेस्ट भी लगेगा।
साथ ही दोस्तों, क्योंकि ड्यू डेट में एक्सटेंशन हुआ है तो 234 एफ की फीस भी कॉरस्पॉन्डिंगली जो भी 1000 या 5000 लगती हो या 10000 लगती हो, वो भी कॉरस्पॉन्डिंगली आपको उस पीरियड में जो आपने बढ़ाई गई अवधि में रिटर्न भरी है उसके लिए 234 एफ की फीस एप्लीकेबल नहीं होगी। एक और बेनिफिट जो उन करदाताओं को होगा जिनके लिए कैपिटल गेन अकाउंट स्कीम में पैसा जमा कराना लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन को बचाने के लिए जरूरी होता है, क्योंकि ड्यू डेट्स बढ़ा दी गई हैं, तो ऐसे असेसीज जो कैपिटल गेन का अभी इन्वेस्टमेंट नहीं कर पाए, नेट कंसिडरेशन का अभी इन्वेस्टमेंट नहीं कर पाए, वो बढ़ाई गई अवधि में इन्वेस्टमेंट करके या तो एसेट में या कैपिटल गेन अकाउंट स्कीम में कैपिटल गेन एग्जम्पशन लेने के हकदार होंगे। बिलेटेड रिटर्न या रिवाइज रिटर्न ITR की फाइलिंग डेट में भी सर एक्सटेंशन आया है, लेकिन यहाँ एक बात आपके सामने रखता हूं। बजट 2021 में भारत सरकार ने घोषणा करी थी कि जो रिवाइज रिटर्न या बिलेटेड रिटर्न भरने की डेट है उसको भी हम 9 month from the end of relevant assessment year तक ही लिमिटेड कर रहे हैं। यानी जो ओरिजिनल डेट रहेगी बिलेटेड रिटर्न रिवाइज रिटर्न की वो थी 31 दिसंबर 2021, लेकिन कोरोना के परिदृश्य में भारत सरकार ने रिवाइज रिटर्न भरने की डेट भी फर्दर बढ़ा करके एक महीने से बढ़ा करके 31 जनवरी 2022 कर दी है। ये एक पॉइंट आपको ध्यान रखना है। टैक्स ऑडिट की ड्यू डेट भी सर फर्दर बढ़ाई गई है। जो ओरिजिनल ड्यू डेट थी टैक्स ऑडिट की असेसमेंट ईयर 21-22 के लिए वो थी 30 सितंबर 2021, अब उसे बढ़ा करके 31 अक्टूबर 2021 यानी एक महीने से बढ़ा दिया गया है। टीडीएस रिटर्न फाइलिंग की जो डेट है सर उनमें नेचुरली एक्सटेंशन की रिक्वायरमेंट भी थी, तो जो लास्ट क्वार्टर की टीडीएस रिटर्न जो हमारे को फाइल करनी थी 31 मई 2021 तक, उसे भी एक महीने बढ़ा करके 30 जून 2021 कर दिया गया है। अब नेचुरली सर क्योंकि टीडीएस रिटर्न भरने की डेट बढ़ी है तो टीडीएस सर्टिफिकेट्स की डेट भी बढ़ेगी। तो टीडीएस सर्टिफिकेट जो चाहे फॉर्म 16 के स्वरूप में हो या 2020-21 के अंतिम क्वार्टर के संदर्भ में जो टीडीएस सर्टिफिकेट इशू होते हैं उनकी ड्यू डेट्स भी सर 15 जून 2021 से एक महीने बढ़ा करके 15 जुलाई 2021 कर दी गई है। एक छोटी सी चर्चा दोस्तों इस विषय पर भी कर लेते हैं कि कहां रिलैक्सेशन नहीं दिया गया कि मान लीजिए प्रेजेंट कोरोना की लहर के चलते आपका पिछला जो पैसा कैपिटल गेन अकाउंट में पड़ा है वो जमा कराने की आपकी समयावधि खत्म हो रही है। You are suppose to invest that amount into a new construction और अ न्यू हाउस, लेकिन आप अभी स्टक हैं, आप अभी किसी वजह से अपना कंस्ट्रक्शन या एक्विजिशन नहीं कर पा रहे, तो क्या आपकी टाइम लिमिट बढ़ी क्या? नहीं सर, कोई टाइम लिमिट नहीं बढ़ी, जबकि पिछले साल भारत सरकार ने समयावधि बढ़ाई थी। इसी प्रकार से दोस्तों प्रेजेंट कोरोना की लहर की वजह से बहुत सारे लोगों का व्यापार, काम धंधा प्रभावित हो गया और उनको किसी प्रकार से टीडीएस डिपॉजिट कराने में, टीसीएस डिपॉजिट कराने में एज सच कोई रिलैक्सेशन फ्रॉम इंटरेस्ट भारत सरकार ने अभी तक स्पष्ट रूप से नहीं दिया फाइनेंशियल ईयर 2021-22 के लिए। तो जब आपको कोई रिलैक्सेशन नहीं मिल रहा, मान लीजिए अप्रैल महीना निकल गया, मई भी अब निकल जाएगा, and you could not deposit the TDS liability for April till date because of the shortage of fund, तो आपको किसी प्रकार का इंटरेस्ट का रिलैक्सेशन इस संदर्भ में अभी तक भारत सरकार द्वारा नहीं दिया गया है।
तो दोस्तों, मैं आशा करता हूं कि भारत सरकार ने जो प्रेजेंट रिलीफ दी, हम न केवल उससे लाभान्वित होंगे, बल्कि भारत सरकार आने वाले टाइम में जनता जनार्दन को इस समय जो बहुत बड़ा हिट लग रहा है कोरोना की लहर की वजह से, लॉकडाउन की वजह से, नेचुरली सर जान है तो जहान है, वो पहला मंत्र है, ठीक है, कि हम सबको सुरक्षित इस लहर से निकलना है, अपनी भावी पीढ़ी को इस लहर से सुरक्षित निकाल के लेकर के जाना है। लेकिन एट द सेम टाइम हमारी जो सरकारें हैं, चाहे स्टेट गवर्नमेंट्स हो चाहे सेंट्रल गवर्नमेंट हो, उनकी भी जिम्मेदारी बनती है कि क्योंकि हम भी उनके ही बच्चे हैं, हम भी उन्हीं की पब्लिक एट लार्ज है, ठीक है, they are because of us, so why not they should take care about us. कर रहे हैं, मैं ऐसा नहीं बोलता सर, लेकिन मैं ये मानता हूं कि भारत सरकार को, राज्य सरकारों को और जो रिलीफ चाहे फाइनेंशियल एंड पर चाहे काम धंधे के एंड पर दी जा सके, वो आने वाले समय में विचार करनी पड़ेगी, ताकि वापस से भारतवर्ष खड़ा हो और पुनः समृद्धि की राह पे हम सब लौटे। इन्हीं शुभकामनाओं के साथ सर मैं आज की ये वीडियो समाप्त करता हूं। धन्यवाद, जय हिंद।